नमस्कार, KhariKhari में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आंचल। मध्य प्रदेश में खेल शुरू हो गया है। शिवराज सिंह चौहान लगातार लाडली बहना को लेकर और अपने भाई और भांजों से जो मुलाकात कर रहे हैं वो मोदी शाह को दिक्कत में डाल रही है, परेशानियां मोदी शाह की खड़ी हुई हैं। तो मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान दहाड़ रहे हैं और मोदी शाह के दिल्ली में पसीने छूट रहे हैं और इसीलिए शिवराज सिंह चौहान को दिल्ली बुलाया गया है। जेपी नड्डा से वो मुलाकात करेंगे। लेकिन इसी बीच खबर ये भी आ रही है कि मोहन यादव ने भी सिंधिया परिवार को लेकर एक ऐसा बयान दे दिया है जिसके बाद सिंधिया वर्सेस मोहन यादव होता हुआ नजर आ रहा है। सोशल मीडिया पर उनका वीडियो वायरल है और चर्चाएं जमकर हो रही हैं। तो एक तरफ शिवराज सिंह चौहान जो कुछ भी मध्य प्रदेश में कर रहे हैं, जिस तरीके से उनका बगावती सुर देखने को मिला, अब उसको लेकर दिल्ली में जो है वो बैठकें होने जा रही हैं। उन बैठकों में अब क्या निकलता है इस पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं, क्योंकि शिवराज सिंह चौहान से cm का पद छीना गया, लेकिन उसके बाद बड़ी जिम्मेदारी कोई उन्हें दी नहीं गई है। और इसीलिए सवाल ये खड़ा हो रहा है कि जेपी नड्डा, जो कि एक मीडिया चैनल से बात करते हुए ये कह रहे थे कि शिवराज सिंह चौहान, vasundhara raje हमारे वरिष्ठ नेता हैं, उन्हें बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी, अभी तक वो बड़ी जिम्मेदारी क्यों नहीं दी गई? आखिर क्या चल रहा है bjp हाईकमान और शिवराज सिंह चौहान के बीच में? शिवराज सिंह चौहान एक तरफ मध्य प्रदेश से ही लगातार ये कह रहे हैं कि मैं यहाँ की जो जनता है उसके साथ खड़ा हूं, अगर मामा है तो कोई अनाथ नहीं हो सकता। एक पैरेलल सरकार चलाने की जो कोशिश उनके द्वारा की जा रही है, उनके समर्थक जो हैं उनका वीडियो लगातार वायरल करा रहे हैं कि टाइगर अभी जिंदा है। और दूसरी तरफ bjp हाईकमान कहीं ना कहीं उनके योजनाओं को दरकिनार कर रही है, शिवराज सिंह चौहान को ठिकाने लगाने की कोशिश कर रही है। अब ऐसे में खींचतान जो चल रही है bjp हाईकमान और शिवराज सिंह चौहान के बीच में, उसको लेकर बैठक जेपी नड्डा के साथ होने वाली है। क्या कुछ वहां पर होता है ये देखा जाएगा कि किस तरीके से क्या जिम्मेदारी शिवराज सिंह चौहान को सौंपी जाती है, क्या शिवराज सिंह चौहान समझौता कर लेंगे, क्या वो मान जाएंगे, या फिर जो बगावती सुर उनका है अभी वही अपनाएंगे और आने वाले दिनों में कोई बड़ा खेल करते हुए नजर आएंगे। तो शिवराज सिंह चौहान के इस मुद्दे को लेकर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ इस वक्त जुड़ गए हैं हमारे गेस्ट अमलेंदु जी, और बात करेंगे। अमलेंदु जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। बात करेंगे किस तरीके से शिवराज सिंह चौहान का जो बगावती सुर है वो परेशानी में डाल रहा है मोदी शाह को, और इसीलिए जेपी नड्डा के साथ उनकी मुलाकात होने जा रही है, बैठक दिल्ली में होने जा रही है। क्या संकेत मिल रहा है और क्या शिवराज सिंह चौहान हार मान जाएंगे, क्या बैठक के बाद वो समझौता कर लेंगे, आपको क्या लग रहा है?
देखिए आंचल जी, अब तो ये तो निर्भर करेगा कि शिवराज सिंह चौहान की जो बैठक होती है जेपी नड्डा के साथ, उसमें उनके साथ क्या ट्रीटमेंट किया जाता है।
जी। हम्म।
जेपी नड्डा मोदी जी और अमित शाह जी का जो है प्रतिनिधित्व करते हुए उनको कुछ सूचनाएं देंगे, ऐसा समझा जा सकता है।
कि उनको सूचनाएं दी जाएंगी कि आपको किस सीमा के अंदर रहना है और आपकी जो सब ये बातें आ रही हैं इसका मतलब क्या है।
हम्म।
ये मुझे लगता है कि जेपी नड्डा को कार्यभार सौंपा गया होगा कि शिवराज सिंह चौहान के पास जो है आप ये सूचनाएं पहुंचा दीजिए। तो अब शिवराज सिंह चौहान उसको किस तरीके से ग्रहण करते हैं और क्या डोज उनको दी जाती है, इस पे काफ़ी कुछ निर्भर करेगा शिवराज सिंह का अगला कदम।
हम्म।
अभी तक जो शिवराज सिंह कदम उठा रहे थे, या तो ये हो सकता है कि शिवराज सिंह की रणनीति ये रही होगी किसी भी तरीके से मोदी और शाह जो हैं वो शिवराज सिंह को बुलाएं अपने पास और उनसे से जो है वो जो उनका एक तरीके से अपमान किया गया है उसकी या तो भरपाई करें किसी भी तरीके से, या फिर उनका जो है कहीं पुनर्वास एक तरीके से किया जाए किसी नई जगह पे जो ठीक ठाक जगह हो, <clears throat> या मोदी जी और अमित शाह की तरफ से कोई जो है इस तरीके का बयान आए कि हमें शिवराज सिंह चौहान का जो है वो सम्मान किया जा रहा है या वो उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है चुनाव इस संपन्न कराने में।
हम्म।
क्योंकि अभी तक भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व की तरफ से ना तो शिवराज सिंह चौहान की तारीफ में कोई एक शब्द कहा गया है, ना उनकी योजनाओं को जो है कोई क्रेडिट दिया गया है कि इन योजनाओं की वजह से भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश में सत्ता में लौट करके आई है। लेकिन पिछले दिनों जिस तरीके से शिवराज सिंह चौहान के वीडियोस वायरल हुए, अब जैसे वो आया कि टाइगर अभी जिंदा है या कल जो शिवराज सिंह चौहान ने ट्वीट किया है, मुझे लगता है वो ट्वीट जो है वो जाकर के सीधे मोदी शाह के लगा है जाकर के।
हम्म। जी, हम्म। जी जी, वो वो ट्वीट भी आपको दिखा देते हैं किस तरीके से उनके द्वारा ट्वीट किया गया है और वीडियो भी उन्होंने बाकायदा ट्वीट किया है जहां पर शिवराज तुम संघर्ष करो हम तुम्हारे साथ हैं के नारे लग रहे हैं। देखिए वो ट्वीट स्क्रीन पर मैं देखिए, भाई का बहनों से रिश्ता अमर है, हर पल एक दूसरे के लिए जीना है, बहनों की प्रार्थनाओं में हमेशा भाई होता है और भाई का भी वादा होता है बहना हर हाल में साथ निभाऊंगा। ये साथ निभाने की बात जो है शिवराज सिंह चौहान की तरफ से की जा रही है। और एक दूसरा ट्वीट भी उनके द्वारा किया गया कि पूरे प्रदेश में चुनाव प्रचार किया, लेकिन अपने विधानसभा क्षेत्र बुधनी की जिम्मेदारी क्षेत्रवासियों को ही दे आया। वो चुनाव मेरे लिए जनता ने ही लड़ा, एक लाख से ज्यादा मतों से जीत हासिल हुई। इस प्रेम और विश्वास के लिए बहुत बहुत आभार और आपको वचन देता हूं कि मैं जनता के कल्याण और प्रदेश की खुशहाली के लिए सदैव काम करता रहूंगा। तो पहला ट्वीट जो शिवराज सिंह चौहान का आया और उसके बाद ये ट्वीट जो आया, अब अगर आप देखें तो दोनों ट्वीट्स में जो शिवराज सिंह चौहान ने दो ट्वीट्स किए हैं, एक तरीके से ये दिखाया गया है कि जो कुछ भी बहनें कह रही थी कि भैया कुछ भी करो आप वापस आओ, वो भी उन्होंने कहा कि साथ निभाऊंगा। दूसरी तरफ जो उनके क्षेत्र की जनता जहां पर वो गए हुए थे, किस तरीके से वहां पर नारे लग रहे थे, शिवराज तुम संघर्ष करो मैं तुम्हारे साथ हूं। तो सर देखिए ये चीजें जो चल रही हैं शिवराज सिंह चौहान की तरफ से, जो कुछ भी ट्वीट्स किया जा रहा है लगातार उन वीडियोज को और अपने अकाउंट से, ये भी नहीं हो सकता कि आ, कोई और उनके समर्थक जो हैं जैसे कि टाइगर जिंदा, हालांकि वो पुराना वीडियो है उसको उनके समर्थक वायरल करा रहे थे, लेकिन यहाँ शिवराज सिंह चौहान खुद अपने ट्विटर हैंडल से इन वीडियोस को साझा कर रहे हैं। वीडियो देखिए किस तरीके से शिवराज के नारे लग रहे हैं। शिवराज
अपना सुंदर और प्यारा परिवार है ये परिवार।
देखा आपने किस तरीके से Shivraj Singh Chouhan मंच पर हैं और किस तरीके नारे लग रहे हैं। वो भले ही ट्वीट कर रहे हों या एक दो बयान उनके द्वारा आया है, लेकिन बड़ी बगावत वो नहीं करेंगे। आप देखिए ये सीधी चुनौती जो है वो मोदी शाह के लिए है। मंच पर वो खड़े हुए हैं और किस तरीके से नारेबाजी हो रही है। शिवराज तुम संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। किसके लिए संघर्ष करने की वो बात कर रहे हैं? मुख्यमंत्री तो मध्य प्रदेश में तय हो गया, चुनाव खत्म हो गया, चुनाव bjp ने जीत लिया है। किस संघर्ष की बात यहां पर की जा रही है अमलेंद्र जी?
देखिए, यही मुझे लगता है कि शिवराज सिंह चौहान ने जो संदेश दिया है इस वीडियो के जरिए, ये हो सकता है उनके क्षेत्र में लगा हो नारा कि आंधी नहीं क्या तूफान है और शिवराज Shivraj Singh Chouhan और शिवराज तुम संघर्ष करो हम तुम्हारे साथ हैं।
जी, तूफान है, शिवराज सिंह चौहान है।
सवाल ये है जो आपने भी कहा कि भाई ये आखिर संघर्ष किसके खिलाफ है या किसके लिए संघर्ष है, तो जाहिर सी बात है कि ये संघर्ष तो Shivraj Singh Chouhan का है कि वो अपने लिए करेंगे, लेकिन करेंगे किसके खिलाफ, यानी मोदी और शाह के खिलाफ ये संघर्ष है। दूसरी बात जो मजे की है वो ये है कि Shivraj Singh Chouhan को कहीं भी इस वीडियो में ये नहीं दिखाया गया है कि Shivraj Singh Chouhan इस नारे को रोकने की कोई अपील कर रहे हो या रोक रुकवा रहे हो, नारा मत लगाओ। यानी कि Shivraj Singh Chouhan की जो है वो मौन सहमति इस नारे लगाने के पीछे है। तो ये संदेश मुझे लगता है कि मोदी जी और अमित शाह जी के पास पहुंचा है और इसीलिए जो है इस वीडियो के बाद तुरंत जो है वो केंद्रीय नेतृत्व तो हरकत में आया है कि पिछले दिनों लगातार जिस तरीके के Shivraj Singh Chouhan के बयान आए हैं, जिस तरीके के उनके वीडियोस जारी हुए हैं, उनके समर्थकों ने जिस तरीके से सब नारे लगाए हैं, मोदी जी के सामने जो है शिवराज सिंह जिंदाबाद के नारे और जिस तरीके के लगे और सब कि वो मोदी जी ने बहुत अन्याय किया, ये भी वीडियो विदिशा का वीडियो, ये भी ये भी वीडियो वायरल हुआ कि मोदी जी ने जो शिवराज सिंह के साथ अन्याय किया।
जी, हम्म, विदिशा का वीडियो।
तो ये सारे वीडियो जो जारी हुए हैं तो इससे मोदी शाह कंपनी जो है ये बहुत ज़्यादा दबाव में आ गई। या तो एक ये समझा जा सकता है या ये समझा जा सकता है कि उनका एकदम पारा जो है वो सातवें आसन पर चढ़ गया कि Shivraj Singh Chouhan की इतनी हिम्मत कैसे हो रही है कि खुलेआम जो है वो बगावती सुर अपनाए हुए हैं और सीधे सीधे अब तो चुनौती दे रहे हैं कि संघर्ष करो और अब मोदी शाह के खिलाफ संघर्ष के लिए Shivraj Singh Chouhan तैयार हैं।
जी,
हालांकि ये समझा जा सकता है कि Shivraj Singh Chouhan ने अभी तक कोई इस तरह की बात नहीं की है कि वो कोई उमा भारती की तरह नई पार्टी बनाने चले जाएंगे या सिंधिया की तरीके से अपने विधायकों को तोड़ करके कांग्रेस के साथ कोई सरकार बना लेंगे या कुछ और करेंगे, इस तरह के कोई संकेत नहीं आए। लेकिन ये जो सीधा सीधा कल जो वीडियो जारी हुआ है कि संघर्ष करो और किसके खिलाफ संघर्ष करो, मुझे लगता है कि इसने जो है काफ़ी चोट मारक जो है वो मोदी शाह की कंपनी पर की है और इसीलिए अब सीधे सीधे उनको दिल्ली तलब किया गया है।
जी
हालांकि बात यह है कि जो Shivraj Singh Chouhan कह रहे थे कि मैं मर जाऊंगा लेकिन दिल्ली नहीं जाऊंगा, तो अब वो दिल्ली किस लिए आ रहे हैं ये देखना जो है वो बहुत महत्वपूर्ण होगा कि दिल्ली आने का उनका परिणाम निकलता क्या है, इस पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं। चलिए जी।
जी बिल्कुल।
और शिवराज सिंह चौहान अब दिल्ली जाएंगे, बैठक में वो हिस्सा लेंगे, जेपी नड्डा से मुलाकात होगी। जेपी नड्डा ये कह रहे थे कि बड़ी जिम्मेदारी देंगे, देखना ये भी होगा कि क्या जिम्मेदारी मिलती है। शिवराज सिंह चौहान लगातार संघर्ष की बात कर रहे हैं और आपने कहा कि शिवराज सिंह चौहान वहां पर नारेबाजी जब हो रही थी तो वो उन्हें शांत कराते हुए भी नजर नहीं आए। हालांकि उनके तरफ से ये वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर खुद ही पोस्ट किया गया है उनके ट्विटर हैंडल से। इसका मतलब ये है कि शिवराज सिंह चौहान का समर्थन समर्थन जो है उनके समर्थकों को, को है, जो भी वो बोल रहे हैं, चाहे वो ये बोल रहे हैं मोदी जी ने गलत किया। शिवराज सिंह चौहान अगर देखा जाए चुनाव से पहले भी शिवराज सिंह चौहान को मुख्यमंत्री बनना ही बनना था, इसीलिए वो जमीन पर मेहनत कर रहे थे, किस तरीके से मैनेजमेंट उनके द्वारा किया जा रहा था, और ये सब कुछ इसीलिए किया गया था क्योंकि ये पद उनको चाहिए था, मुख्यमंत्री का पद उन्हें चाहिए था, उन्हें मध्य प्रदेश नहीं छोड़ना था और लगातार वो इस बात को दोहरा रहे हैं, चाहे उनके ट्वीट्स हों या बयान हो। और ये भी कह रहे थे कि मर जाऊंगा लेकिन दिल्ली काम मांगने नहीं जाऊंगा। ये सारी चीजें दिखा रही हैं कि शिवराज सिंह चौहान जैसे नेता जो बहुत सरल स्वभाव के माने जाते हैं, अगर उनके द्वारा इतना भी बड़ा कदम उठाया जाता है तो ये अपने आप में बहुत बड़ा कदम है। जेपी नड्डा से मुलाकात होगी तो यहाँ पर सवाल ये है अमलेंदु जी कि क्या शिवराज सिंह चौहान वहां पर मान जाएंगे जो bjp हाईकमान जो भी डोज देगा कि जो भी आपके बगावती सुर हैं, जो टाइगर जिंदा हैं, आपके समर्थक जो है वायरल करा रहे हैं, मोदी जी ने गलत किया, इस सबको बंद कराइए और जाइए यहाँ से, सब कुछ शांत करिए और लोकसभा चुनाव की तैयारी कीजिए, इस पर वो मान जाएंगे या फिर उनके समर्थक जो है वो और उग्र होंगे कि वहां जाने के बाद भी कोई बड़ी जिम्मेदारी नहीं मिली है तो हम और भी अपनी लड़ाई जो है वो तेज करेंगे।
देखिए, मध्य प्रदेश में एक टाइगर सेंचुरी भी है, अगर मेरी जानकारी ठीक है, सही है तो, और वहाँ शेरों को लेकर के काफ़ी ज़्यादा गुस्सा जो है वो वहाँ की स्थानीय आवाम में है और उनका कहना है कि शेरों, इस शेर की जो सेंचुरी है इससे शेर बाहर आके निकल आते हैं और जनजीवन पर असर पड़ता है, रोजी रोटी रोजगार पर असर पड़ता है। मुझे लगता है कि जो टाइगर जिंदा है, जो बात कही गई, और वो टाइगर जो जिंदा है तो उस टाइगर को पिंजरे में कैद करने की कोशिश जो है वो केंद्रीय नेतृत्व की तरफ से की जाएगी कि जो है वो टाइगर को पिंजरे के अंदर बंद किया जाए ताकि ये बाहर आकर के जो है वो कोई समस्या पैदा ना करे भारतीय जनता पार्टी के लिए।
बात हाँ।
अब ये टाइगर के कौशल के ऊपर निर्भर करता है कि वो टाइगर किस तरीके से इस पिंजरे में बंद होने से इनकार कर देता है और किस तरीके से अपनी आज़ादी चाहता है। ये टाइगर के कौशल के ऊपर है और केंद्रीय नेतृत्व का कौशल इसमें है कि टाइगर को किसी भी तरीके से पिंजरे में बंद किया जाए। ये दोनों चीज़ें जो है वो दोनों के कौशल के ऊपर निर्भर करेंगी। क्या शिवराज सिंह चौहान के सामने कोई चारा फेंका जाता है कि आपको आ, किसी जगह पे एडजस्ट किया जाएगा या क्या आपके साथ व्यवहार किया जाएगा, आपको पार्टी संगठन में कोई जगह दी जाएगी। अब पार्टी संगठन वंगठन में जगह का कोई मतलब नहीं होता। पार्टी संगठन में तो कैलाश विजयवर्गीय बन जाएंगे अगर शिवराज सिंह चौहान जाते हैं।
हम्म।
कैलाश विजयवर्गीय महासचिव में शिवराज सिंह चौहान उपाध्यक्ष बना दिए जाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा। रमन सिंह भी उपाध्यक्ष थे, vasundhara raje सिंधिया भी उपाध्यक्ष हैं।
तो ये तो मुझे लगता है कि उपाध्यक्ष बनने के लिए शिवराज सिंह चौहान ये सब नहीं कर रहे हैं जो भी है कि पार्टी का सब उपाध्यक्ष बना दिया जाए, कहीं का प्रभारी बना दिया जाए कि आप चलिए मणिपुर चले जाइए, आप मणिपुर के प्रभारी बना दिए जाते हैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। तो इस सब के लिए शिवराज सिंह चौहान ये सब नहीं कर रहे हैं। शिवराज सिंह चौहान जो कर रहे हैं वो सबसे बड़ी बात यह है, जो शिवराज सिंह चौहान ने चुनाव से पहले अपना वीडियो जारी किया था और जो उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं से पूछा था, बताओ कि मामा को cm बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए, मोदी जी को पीएम बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए।
जी।
यानी शिवराज सिंह चौहान ने अपना लक्ष्य पहले ही स्पष्ट कर दिया था कि उनका लक्ष्य मुख्यमंत्री बनना है और अगर शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री बनेंगे तभी मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे, ये भी संदेश दे दिया था शिवराज सिंह चौहान ने।
जी।
अब अगर केंद्रीय नेतृत्व इसको नहीं समझता है शिवराज सिंह चौहान के इस कूट भाषा को, तो मुझे लगता है कि ये कमजोरी केंद्रीय नेतृत्व की भारतीय जनता पार्टी की, इसमें शिवराज सिंह चौहान की कोई गलती नहीं है किसी भी तरीके से, क्योंकि शिवराज सिंह चौहान पहले ही स्पष्ट कर चुके थे जब उनको टिकट की घोषणा भी नहीं हुई थी कि उनको हर हाल में मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनना है और अगर मोदी जी को प्रधानमंत्री बनना है तो शिवराज सिंह चौहान को मुख्यमंत्री बनाना पड़ेगा।
जी।
ये संदेश वो पहले दे चुके थे और इसके बाद अब वो जिस तरीके की बातें कर रहे हैं वो बार बार अपने उसकी बात की याद दिला रहे हैं कि मैंने पहले ही कह दिया था कि आपको मेरे साथ क्या बर्ताव करना है और अगर आप ये बर्ताव मेरे साथ नहीं करेंगे तो नुकसान में शिवराज सिंह चौहान को तो जो होना था नुकसान हो चुका, इससे ज़्यादा अब नुकसान और कुछ नहीं हो सकता।
हम्म।
भाई साधारण विधायक नहीं रहेंगे विधायक भी, इससे ज़्यादा क्या होगा। भारतीय जनता पार्टी अगर उन्हें निकाल के बाहर भी कर देती है तो शिवराज सिंह चौहान का क्या नुकसान है, पूर्व मुख्यमंत्री हैं और रहेंगे पूर्व मुख्यमंत्री, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को जो नुकसान होंगे वो मोदी जी और अमित शाह को भारतीय जनता पार्टी के लिए नुकसान बहुत बड़े होंगे शिवराज सिंह चौहान के साथ कोई इस तरीके का बर्ताव करने के। तो मुझे लगता है कि कोई बीच का रास्ता निकालने के लिए दिल्ली दरबार जो है वो प्रयास कर रहा है और जेपी नड्डा को इसकी कमान सौंपी गई है कि भाई इस आदमी को समझाओ, कुछ बीच का रास्ता निकालो, ये 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले जो है कोई बड़ा नुकसान ना कर दे। इसके जो टाइगर जिंदा हैं और जो संघर्ष करो के नारे हैं, इससे जो है मोदी शाह बहुत ज़्यादा विचलित नजर आ रहे हैं और इसलिए आज उनको जो है तत्काल दिल्ली बुलाया गया है। जी आंचल जी,
जी, मोदी जी ने गलत किया है, ये नारे जो हैं उनके समर्थक जो हैं लगा रहे हैं और इसीलिए कहीं ना कहीं जेपी नड्डा से ये जो मुलाकात हो रही है। अमलेंदु जी, क्या यहाँ पर हम ये देखें कि शिवराज सिंह चौहान मान जाएंगे कि आने वाले दिनों में जो लोकसभा चुनाव होने जा रहा है, मेहनत कीजिए, अगर हमारी सरकार बनती है तो आपको सिंधिया और नरेंद्र तोमर के समकक्ष खड़ा कर देंगे, आपको केंद्रीय मंत्री बना दिया जाएगा। क्या अगर ये ऑफर दिया जाता है, शिवराज सिंह चौहान इस ऑफर पर मान, मानेंगे?
देखिए किसी हाल में मुझे लगता है कि अगर शिवराज सिंह चौहान समझदार व्यक्ति हैं और मुझे लगता है कि समझदार हैं वो, क्योंकि वो जिस तरीके के कदम उठा रहे हैं लगातार, मतलब चुनाव के दौरान भी उन्होंने जिस तरीके के कदम उठाए और चुनाव के बाद वो जो संदेश दे रहे हैं, मुझे लगता है कि वो काफ़ी समझदार व्यक्ति हैं। वो किसी भी हाल में जो है वो नरेंद्र सिंह तोमर और ज्योतिरादित्य सिंधिया का भाग्य स्वीकार नहीं करेंगे, मुझको ऐसा लगता है। अगर वो अपनी राजनीति के प्रति सचेत हैं, वो उससे बेहतर समझेंगे कि वो ऐसे ही बैठे रहें, खाली विधायक रहें, वो केंद्रीय मंत्री बनना जो है स्वीकार नहीं करेंगे, कहीं का गवर्नर बनना भी स्वीकार नहीं करेंगे। उनका लक्ष्य बड़ा है तो वो बड़ा लक्ष्य मोदी जी क्या दे सकते हैं? सवाल अब ये है, मतलब चीज़ें जो हैं वो सीमित हैं केंद्रीय नेतृत्व के हाथ में। शिवराज सिंह चौहान के लिए पूरा मैदान खुला हुआ है एक तरीके से। शिवराज सिंह चौहान अगर बागी बने रहते हैं तो भी भारतीय जनता पार्टी का नुकसान है, और शिवराज सिंह चौहान अगर पार्टी छोड़ देते हैं तो भी भारतीय जनता पार्टी का नुकसान है, या उनको निकाला जाता है तो भी भारतीय जनता पार्टी का नुकसान है। शिवराज सिंह चौहान का जो नुकसान होना था वो हो चुका, इससे ज़्यादा नुकसान शिवराज सिंह चौहान के लिए नहीं है।
हम्म।
अब लोग जो चर्चा कर रहे हैं कि शिवराज सिंह चौहान की जो है वो फाइलें खुल सकती हैं, क्या खुल सकती हैं, तो इसका भी भारतीय जनता पार्टी को नुकसान होगा। अगर अब फाइलें खुलती हैं तो एक तो देखिए लोकसभा चुनाव में क्या होगा उसका तो अभी कोई कुछ नहीं जानता कि लोकसभा चुनाव में क्या होगा, लेकिन अगर लोकसभा चुनाव से पहले कुछ फाइलें खुलती हैं और ईडी सीबीआई जो है वो शिवराज सिंह चौहान के दरवाजे पहुंचती है विशेष विमान से, तो ये भी नुकसान भारतीय जनता पार्टी को, नरेंद्र मोदी और अमित शाह को नुकसान होगा इसका ज़बरदस्त तरीके से।
लोकसभा चुनाव।
शिवराज सिंह चौहान चूंकि घाघ राजनीतिज्ञ हैं और लालकृष्ण आडवाणी के शिष्य रहे उसी तरीके से जिस तरीके से मोदी जी रहे हैं, तो शिवराज सिंह चौहान भी जानते हैं कि मोदी और अमित शाह की मंडली क्या क्या कदम चल सकती है और क्या क्या कर सकती है। आप देखिए, आपको याद होगा पिछले दिनों जब वो मुख्यमंत्री थे उस समय उनका एक जो था वो फोटो बहुत वायरल हो रहा था, वो किस तरीके से अमित शाह के सामने झुके हुए नजर आ रहे हैं।
जी। हम्म।
मतलब जिस तरीके से जगदीप धनखड़ साहब का एक वीडियो जो वायरल हुआ कि मोदी जी के सामने वो हाथ जोड़ के किस तरीके से खड़े हुए, कमर झुके हुए, ठीक उसी मुद्रा का शिवराज सिंह चौहान का एक जो था वो चित्र वायरल हुआ था कि वो अमित शाह के सामने हाथ जोड़कर खड़े हुए। जबकि अमित शाह की मतलब शिवराज सिंह चौहान के सामने क्या राजनीतिक स्थिति है भाई।
हम्म।
ठीक है, आप मोदी जी के खास है, मोदी जी का सब काम नाम संभालते हैं, यही तो है, इसके इसके अलावा और तो कोई योग्यता अमित शाह जी की नहीं है। शिवराज सिंह चौहान चार बार के मुख्यमंत्री हैं, लंबा उनका राजनीतिक अनुभव है, अट्ठारह साल लग, के लगभग वो मुख्यमंत्री रहे हैं। तो शिवराज सिंह चौहान के राजनीतिक अनुभव के सामने तो अमित शाह कहीं नहीं ठहरते। लेकिन उस समय शिवराज सिंह चौहान जो थे वो तमाम हालात के साथ समझौता करते हुए दिखाई दिए और वो हाथ जोड़े हुए खड़े नजर आए। लेकिन अब जो शिवराज सिंह चौहान कर रहे हैं वो किसी भी हाल में कोई याचना की मुद्रा नहीं है, किसी भी तरीके से वो झुकने की कोई मुद्रा नहीं है। शिवराज सिंह चौहान मुझे लगता है कि वो नारा जो है देने की कोशिश कर रहे हैं कि याचना नहीं है, रण होगा, संघर्ष महाभीषण होगा।
हम्म।
तो जो कल का वीडियो है वो यही है कि अब याचना नहीं, रण होगा, संघर्ष महाभीषण होगा, और शिवराज आंधी नहीं तूफान है, शिवराज सिंह चौहान है, ये जो सब नारे जो सब हैं ये सब उस महासंघर्ष की जो है तरफ एक इशारा कर रहे हैं। अब दिल्ली दरबार का देखना यह है कि किस खूबसूरती के साथ दिल्ली दरबार लोकसभा चुनाव से पहले शिवराज सिंह चौहान के साथ किसी भीषण महासंग्राम को टालता है या भीषण महासंग्राम के बीच जाता है। मुझे लगता है कि अगर दिल्ली दरबार गंभीर है अपनी राजनीति के प्रति और 2024 के लोकसभा चुनाव के प्रति, तो कोई भी इस तरीके का कदम नहीं उठाएगा जिससे शिवराज सिंह चौहान को कोई हानि इस समय पहुंचे।
जी।
क्योंकि ये हानि शिवराज सिंह चौहान को नहीं होगी, ये सीधे सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जबरदस्त हानि होगी। आंचल जी।
जी अमलेंदु जी, अब इसी बीच सोशल मीडिया पर चर्चा ये हो रही है कि एक तरफ शिवराज सिंह चौहान को दिल्ली बुलाया जा रहा है, जेपी नड्डा उनसे मुलाकात करने जा रहे हैं। शिवराज सिंह चौहान पहले ही कह चुके हैं कि मर जाऊंगा लेकिन काम मांगने दिल्ली नहीं जाऊंगा। तो दिल्ली में अब वो सिंधिया और नरेंद्र तोमर के समकक्ष अगर उन्हें मनाया जाता है कि पद आपको दे दिया जाएगा, केंद्रीय मंत्री बना दिया जाएगा, तो उस पर तो हम मानने वाले हैं नहीं। और वहीं पर मोहन यादव जो है वो उज्जैन में ठहर गए हैं। तो लोग ये चर्चा कर रहे हैं, आशंका जता रहे हैं कि मोहन यादव को हटाकर शिवराज सिंह चौहान को बिठा दिया जाएगा। हालांकि 2024 का जो चुनाव है सामने है और मोहन यादव को यादव वोट बैंक को साधने के लिए मध्य प्रदेश में बिठाया गया है। उत्तर प्रदेश की भी राजनीति वहीं से साधने की कोशिश की गई है। तो मुझे तो नहीं लगता कि ऐसा होगा, मोहन यादव को हटाया जाए लोकसभा चुनाव से पहले। क्या शिवराज सिंह चौहान से ये कहा जाए कि लोकसभा चुनाव के बाद आपको पद दे दिया जाएगा और मोहन यादव जो हैं वो मुख्यमंत्री पद से हट जाएंगे, क्या ऐसा संभव है? क्योंकि वो उज्जैन में ठहर गए हैं और आप जानते हैं कि वहां की जो एक कहानी है उसको लेकर तमाम तरह की बातें जो हैं वो चर्चा में है कि उज्जैन में अगर कोई भी राजा रुकता है तो उसकी उसका साम्राज्य जो है वो चला जाता है और अगर कोई नेता रुकता है तो उसकी सत्ता चली जाती है।
देखिए आंचल जी, एक तो ये एक अंधविश्वास है, एक तो हम लोग इसकी पुष्टि नहीं करते किसी भी तरीके से, ना इसका समर्थन करते हैं किसी भी प्रकार के अंधविश्वास का कि उज्जैन को लेकर के जो बातें कही जाती हैं।
जी
लेकिन अगर कुछ घटनाएं इस तरीके की होती हैं तो लोगों के बीच चर्चा होना एक आम बात है, लोगों का आप मुंह नहीं रोक सकते।
जी
हम भले ही उस अंधविश्वास की पुष्टि करें या उसका समर्थन ना करें, वो अलग का मसला है, लेकिन अगर लोगों के बीच ये अंधविश्वास है तो वो मान्यता है कि लोगों के बीच है। हालांकि मोहन यादव का भी वो बयान आ गया है, उन्होंने जो किस तरीके से सिंधिया जी को ऊपर लेकर के जो किया है, लेकिन वो अलग का मसला है कुल मिलाकर के।
जी जी जी।
लेकिन मुझे लगता है कि फिलहाल जो भारतीय जनता पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व है वो शिवराज सिंह चौहान को हटा के और मोहन यादव को मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बना के जो उसने रणनीति तैयार की थी, मुझे लगता है उसमें उससे कहीं चूक हो गई है।
हम्म
मोहन यादव उत्तर प्रदेश के या बिहार के यादवों को अपने पाले में नहीं ला सकते किसी भी हाल में, है ना।
जी।
वो मध्य प्रदेश के ही यादवों को भारतीय जनता पार्टी के पाले में ले आए तो भी बहुत बड़ी बात होगी। मध्य प्रदेश के राजनेता उत्तर प्रदेश की राजनीति को प्रभावित नहीं करते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश के राजनेता मध्य प्रदेश की राजनीति को प्रभावित करते हैं। ये पिछला इतिहास लगातार देखा गया है। अगर अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी मध्य प्रदेश में जाकर के चुनाव लड़ती है और कांग्रेस के साथ इतने उसके तल्ख रिश्ते हो जाते हैं तो किस लिए होते हैं? वो इसीलिए होते हैं कि अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी मध्य प्रदेश में अपना स्थान तलाशने की कोशिश करती है और चूंकि लगा हुआ इलाका है वो मध्य प्रदेश के कुछ इलाकों को प्रभावित करती है। इसी तरीके से बहुजन समाज पार्टी जिस तरीके से मध्य प्रदेश के सीमावर्ती इलाकों को प्रभावित करती है, वहाँ जाकर के चुनाव लड़ती है, वो भी इसीलिए है कि वो वहाँ प्रभावित करते हैं। लेकिन मध्य प्रदेश का कोई नेता जो है उसने उत्तर प्रदेश में आकर के इस तरीके से कभी प्रभावित किया हो, ऐसा कभी नहीं है। दिग्विजय सिंह लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहे मध्य प्रदेश के, पंडित रविशंकर शुक्ला रहे मध्य प्रदेश के, अर्जुन सिंह रहे मुख्यमंत्री, शिवराज सिंह चौहान खुद रहे मुख्यमंत्री, लेकिन क्या कभी ये उत्तर प्रदेश में किसी एक सीट पर भी प्रभावी हो पाए? ये तमाम मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के नहीं हो पाए किसी भी हाल में। तो इसलिए मोहन यादव जो है वो अब शिवराज सिंह चौहान से बड़े कोई कद के नेता हो जाएंगे एकदम से आकर के, या मोहन यादव जो है वो दिग्विजय सिंह से बड़े कोई जो आइकॉन हो जाएंगे, या कमलनाथ से बड़े कोई आइकॉन हो जाएंगे, या सिंधिया से भी बड़े कोई आइकॉन हो जाएंगे, ऐसा मुझको नहीं लगता है कि इस तरह की कोई चीज़ होने जा रही है। तो अगर वो आइकन नहीं है तो किस तरीके से उत्तर प्रदेश में संभालेंगे। लेकिन ये भारतीय जनता पार्टी के लिए मध्य प्रदेश में जो है काफ़ी नुकसान पहुंचाने वाली चीज़ हो सकती है। अब भारतीय जनता पार्टी के सामने संकट ये है कि उसने बना तो दिया मोहन यादव को, अब अगर लोकसभा चुनाव से पहले हटाया जाता है मोहन यादव को तो फिर संदेश जाएगा कि शिवराज सिंह चौहान के सामने भारतीय जनता पार्टी झुक गई है और मोदी शाह का जो छप्पन इंच का सीना है वो शिवराज सिंह चौहान ने जो है वो उसको सिकोड़ दिया है, ये संदेश जाएगा। नहीं अगर हटाते हैं और शिवराज सिंह चौहान को नहीं बनाते हैं या शिवराज सिंह चौहान का कोई कायदे का एडजस्टमेंट नहीं होता है तो फिर भारतीय जनता पार्टी को शिवराज सिंह चौहान नुकसान पहुंचाएंगे। तो मुझे लगता है कि कुल मिलाकर के इस परिस्थिति में जो जान सांसद में है वो भारतीय जनता पार्टी की ही है, मोदी शाह मंडली की ही जान सांसद में है। किसी भी तरीके से शिवराज सिंह चौहान की जान सांसद में नहीं है। और मैं फिर कहूंगा कि शिवराज सिंह चौहान ने अच्छे तरीके से भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व को अपने जाल में फंसा लिया है और ये मजबूरी साबित। अब आप देखिए कि जो जेपी नड्डा साहब जो हैं, जो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, अब पता नहीं वहाँ उनकी कितनी चलती है कितनी चलती है, वो कितने टिकट दिला पाते हैं नहीं दिला पाते हैं, वो एक अलग का मसला है, उनकी अपनी अंदरूनी राजनीति है, वहाँ किसको अध्यक्ष बनाया जाता है क्या बनाया जाता है।
जी।
लेकिन जो हिमाचल प्रदेश का चुनाव हुआ था, आंचल जी आपको याद होगा कि वो परमार साहब जो थे, वो उनका वीडियो वायरल हुआ, मोदी जी ने उनको सीधे फ़ोन किया, वो उन्होंने स्वीकार नहीं की मोदी जी की बात और यही कहा कि जेपी नड्डा साहब ने मेरा बड़ा अपमान किया है और साहब मैं अब अब देर हो गई।
जी बिल्कुल, फोन
तो यानी जो जेपी नड्डा अपने गृह राज्य में जहाँ से आते हैं वहाँ बागी विधायकों को नहीं बैठा पाते, तो वो जेपी नड्डा शिवराज सिंह चौहान को मना लेंगे, तो इसके पीछे कोई भी जो भरोसा नहीं करेगा। और कोई भी साधारण व्यक्ति जिसको राजनीति की थोड़ी भी समझ है वो समझ सकता है कि ये जेपी नड्डा साहब के बुलावे पे नहीं आ रहे हैं शिवराज सिंह चौहान, ये सीधा सीधा बुलावा मोदी जी का है और जेपी नड्डा साहब केवल एक दूत का काम कर रहे हैं।
जी जी
बाकी अब क्या होता है आगे शाम को मालूम पड़ेगा। आंचल जी।
जी बिल्कुल, आपने सही कहा। जेपी नड्डा हिमाचल प्रदेश में जिनका गृह राज्य है और वहां पर bjp चुनाव हार जाती है, वहां पर बगावत जो शुरू होती है उसको वो थाम नहीं पाते और बगावत भी जेपी नड्डा के व्यवहार से ही शुरू होती है। और जो भी वहां पर जो आरोप लगते रहे, bjp का अंदरूनी मामला था, लेकिन जिस तरीके से मोदी को वहां पर कॉल करनी पड़ती है, लेकिन उसके बाद भी मामला नहीं थमता। अब वो जेपी नड्डा क्या शिवराज सिंह चौहान को मना पाएंगे, ये अभी भी बड़ा सवाल जो है वो खड़ा हो रहा है। लेकिन जैसा कि ये देखा जा रहा है कि मोहन यादव और शिवराज सिंह चौहान को लेकर जो चर्चाएं अभी भी चल रही हैं कि मोहन यादव को हटाकर शिवराज शिवराज सिंह चौहान को बिठाया जाएगा, जो बातें चल रही हैं वो कहीं ना कहीं उज्जैन में उनके ठहरने को लेकर कयास जो है वो लगाए जा रहे हैं। अब इसी बीच सिंधिया का भी मामला इसमें आ गया है। सिंधिया पर भी कहीं ना कहीं जो बयान दिया गया है सिंधिया परिवार को लेकर मोहन यादव के द्वारा, उसकी भी चर्चाएं हो रही हैं कि क्या अब मध्य प्रदेश में एक तरफ Shivraj Singh Chauhan का समर्थन जो समर्थक खड़े हो गए, उनका गुट बन गया है, सिंधिया का गुट पहले से ही बना हुआ था, अब क्या मोहन यादव दो दो गुटों से लड़ेंगे, एक तरफ सिंधिया के जो समर्थक हैं और इधर Shivraj Singh Chauhan, क्योंकि उनका जो बयान आया है वो सिंधिया परिवार को लेकर है। अमलेंदु जी, ये वीडियो आपको सुनाते हैं। एक बयान जो है वो महाकाल से जुड़ा हुआ है, उज्जैन से जुड़ा हुआ है, जिसकी चर्चा हम अभी कर रहे थे।
अगर हम उनके बच्चे हैं तो, और अगर बाप को मारना है तो दुनिया की कौन सी ताकत महाकाल से बाहर है क्या? नगर निगम के बाहर नहीं रहेगी? ये कैसा हो सकता है? बाबा महाकाल नगर निगम तक ही रहेंगे, ये कौन सी बात? ब्रह्मांड में कहां कोई बच सकता है? बाबा महाकाल ने अगर टेढ़ी निगाह कर ली तो, तो बाबा तो जन्म देने वाले हैं, आशीर्वाद देने वाले हैं। इसलिए बाबा ने कहा डरो मत, तुम्हारे उज्जैन में दे देता हूं तो झंझट ही खत्म, आप यही सुनाओ। आप काय काय का डर है यार? हमने कहा बाबा को ये लोगों का डर मिटाना है। अपन खुश है कि अपन लाए अपन लाए, उनने कहा लाए नहीं दादा, मैं तो तुमको दे दिया हूं। और ये बिल्कुल आनंद की बात है। देखो आप, बहुत अच्छी बात है। अभी बीच में से चिंतामन जी ने भी कही थी कि उधर मोदी जी ने कहा कि बनारस में संभालता हूं, मोहन जी तुम संभालो उज्जैन, चलने दो हमारा अपना बाबा महाकाल और विश्वनाथ भगवान की। और हमने तो ये सिलसिला चालू रखा है, आज नहीं पिछले पांच साल से हमारी दोनों की बनारस और उज्जैन की एक दोस्ती चल रही है। वो अयोध्या में दीपक का रिकॉर्ड तोड़ते तो हम शिवरात्रि में रिकॉर्ड उज्जैन में तोड़ देते हैं। हमारा लाखों लाखों का रिकॉर्ड बनता रहता है और उस रिकॉर्ड को हर बार तोड़ते हैं, क्योंकि हमारा अपना ये जो आनंद है, इस आनंद को देवस्थान के आधार पर संस्कृति को समझाने का भी तरीका होना चाहिए। और ये बात सही है कि लोग अपने हिसाब से मुख्यमंत्री कहेंगे ले तो मैं तो मुख्य सेवक के रूप में ही काम करूंगा, मुझे ध्यान में आएगा कि मैं प्रदेश का मुख्य सेवक हूं। और काम के मामले में परमात्मा की दया है। मैंने कलेक्टर से कहा कि घर बाद में जाऊंगा, पहले केडी गेट का रास्ता दिखाना, बहुत दिन से काम अधूरा पड़ा है, उसका निराकरण करना है। और ये जो सबकी डिमांड है, अनिल जी से बात हुई, दूसरे अनिल जी से बात हुई, इनने कहा कि यार ये थोड़े पैसे कम पड़ रहे हैं तो वो सेंट्रल लाइटिंग नहीं हो रही। मैंने कहा आप चिंता मत करो, तुम्हारा भाई के पास है तो सही।
इसमें क्या फर्क पड़ेगा? जो पैसा लगाना सोनू जी लगा देंगे, गलत तो नहीं है।
तो देखा आपने, उन्होंने कहा कि प्रधान सेवक जो प्रधानमंत्री कहते हैं वो भी ये कह रहे हैं कि सेवक के रूप में यहाँ पर मुख्य सेवक के रूप में मैं काम करूंगा। महाकाल को लेकर उनका एक और उनका बयान जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। हालांकि हमारे पास शायद वो वीडियो जो है वो नहीं है, जहां पर वो सिंधिया परिवार पर अटैक कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि सिंधिया परिवार ने एक उस वक्त जो है वो कहानी बनाई थी कि उन्हें अपनी राजधानी जो है वो उज्जैन ले जा, उज्जैन से ग्वालियर ले जानी थी और उज्जैन पर कोई रा, राज ना कर ले, कोई यहाँ पर आकर अटैक करके उसे अपने कब्जे में ना ले, इसीलिए उनके द्वारा एक कहानी जो है वहाँ पर बनाकर छोड़ दी गई कि अगर कोई भी राजा यहाँ पर आता है तो उसका साम्राज्य जो है वो चला जाता है। अमलेंदु जी, क्या कैसे देख रहे हैं ये बयान?
देखिए, इसके दो मायने हैं। एक तो एक तो मोहन यादव जी ने सीधे सीधे सिंधिया जी के ऊपर अटैक कर दिया। ये भारतीय जनता पार्टी की अंदरूनी राजनीति में क्या गुल खिलाएगा आने वाले समय में, आप इसको समझ सकती हैं।
हम्म।
इससे पहले जब सिंधिया भारतीय जनता पार्टी में नहीं आए थे तब सिंधिया खानदान के पिछले इतिहास को लेकर के Shivraj Singh Chouhan ने भी कुछ इस तरीके की टिप्पणियां की थी, किस तरीके से उसने स्वतंत्रता संग्राम के आंदोलन के दौरान विश्वासघात किया था, उस आंदोलन के साथ में उस समय किया था। तो वो बात आई गई हो गई थी, चूँकि सिंधिया आ गए उसके बाद फिर जो था वो उन्होंने Shivraj Singh Chouhan ने सिंधिया के ऊपर इस तरीके से कोई साम, आमने सामने अटैक नहीं किया। लेकिन अगर मुख्यमंत्री मोहन यादव जो इस तरीके से कहा जाए कि खड़ाऊ उम्मीदवार हैं मोदी शाह के, अगर वो सिंधिया के परिवार को लेकर के इस तरह की टिप्पणी कर रहे हैं तो ये भारतीय जनता पार्टी में अब सिंधिया की आगे क्या स्थिति होने जा रही है इसकी तरफ भी एक इशारा साफ तौर पे आप समझ सकती हैं। क्योंकि ये इतना बड़ा बयान जो है वो किसी और तरीके से नहीं आ सकता है कि वो सिंधिया के ऊपर इस तरीके से आक्रमण कर दें मोहन यादव। तो एक तो ये है।
हम्म।
दूसरा, अगर वो इस बात को नकार रहे हैं और बता रहे हैं कि इस मान्यता के पीछे ये मसला है, हो सकता है ये मसला हो इतिहास में इस तरह की चीज़ें हो, लेकिन इसका मतलब ये भी है कि डॉक्टर मोहन यादव जो है एक आस्था जो लोगों की है, जो एक कहा जाए परंपरा है, उस पर भी डॉक्टर मोहन यादव प्रहार कर रहे हैं।
हम्म।
अब वो भावना आहत गैंग कहाँ है इसको देखना होगा कि उसकी भावनाएं आहत हुई हैं कि नहीं हुई हैं।
हम्म।
डॉक्टर मोहन यादव ने किस तरीके से महाकाल के बारे में टिप्पणी की है, ये सिर्फ सिंधिया को लेकर के टिप्पणी नहीं है, ये मुझे लगता है कि महाकाल के विषय में जो मान्यता है हिंदुओं के बीच में खासतौर से, उस मान्यता के ऊपर भी एक जो है वो कुछ कड़ी टिप्पणी जो है डॉक्टर मोहन यादव ने की है। अब मैं ये नहीं कह सकता कि उस पर टिप्पणी नहीं करनी चाहिए या उनका अपना क्या मत है वो नहीं, नहीं रखना चाहिए।
हम्म।
अगर उनका कोई मत है भी इस तरीके का रखना चाहिए, लेकिन मुझे लगता है कि आस्था के प्रश्न पर इस तरीके से बचा जाना चाहिए, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री क्यों ना हो, उन्हें हिंदुओं की आस्थाओं का भी थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। जबकि आप हिंदुत्व का नारा दे करके आप जो है राजनीति करते हो, सत्ता में आते हैं। हालांकि उनका हिंदुत्व जो है वो छद्म हिंदू हैं, वो सब वो सब अलग का मसला है, क्या नहीं क्या नहीं, लेकिन इससे बचा जाना चाहिए था।
इस तरीके की टिप्पणी से। लेकिन अब जब टिप्पणी कर ही दी है डॉक्टर मोहन यादव ने इस तरीके की, तो मुझे लगता है कि अब ये एक नया संघर्ष जो है भारतीय जनता पार्टी के अंदर दिखाई पड़ सकता है आने वाले समय में कि अब सिंधिया जी क्या करेंगे और सिंधिया जी का अगला कदम अब क्या होता है। क्योंकि ये तो अब स्पष्ट संकेत हो गया कि डॉक्टर मोहन यादव जो हैं वो चूँकि केंद्रीय नेतृत्व का उनके ऊपर वरद हस्त है, तो ना तो वो Shivraj Singh Chouhan से दबने वाले हैं, ना वो सिंधिया से दबने वाले हैं, ना नरेंद्र सिंह तोमर से दबने वाले हैं, ना प्रहलाद सिंह पटेल से दबने वाले हैं। तो क्या भारतीय जनता पार्टी का शीर्ष नेतृत्व यानी कि मोदी शाह की मंडली जो है वो मध्य प्रदेश के अंदर कोई एक नया गुट भी तैयार कर रही है, एक नई गुटबाजी को जो हवा देने की कोशिश कर रही है? ये भी मुझे लगता है कि इस पर आगे आने वाले दिनों में काफ़ी ज़्यादा इस पर ध्यान रखने की आवश्यकता है कि भारतीय जनता पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व क्या मध्य प्रदेश में कोई नया गुट तैयार कर रहा है जिसके नेता डॉक्टर मोहन यादव होंगे। क्योंकि डॉक्टर मोहन यादव को अगर बनाया गया भारतीय जनता पार्टी का नेता तो इसलिए बनाया गया था कि इनका कोई अपना कोई गुट नहीं है और ये बिना गुट के जो है निर्गुट व्यक्ति है, तो इसलिए इनको बनाया जाए ताकि गुटबाजी ना हो कि सिंधिया बन गए तो शिवराज नाराज़ हो जाएं और शिवराज बन गए तो सिंधिया और तोमर नाराज़ हो जाएं, या तोमर बन जाएं तो सिंधिया और पटेल और शिवराज जो है वो सब विद्रोह कर दें। उसी स्थिति से बचने के लिए केंद्रीय नेतृत्व ने डॉक्टर मोहन यादव की पर्ची निकाली थी। लेकिन ये पर्ची जो निकल गई है, ये पर्ची क्या क्या गुल खिलाएगी आगे आगे आने वाले दिनों में, ये काफ़ी कुछ देखने लायक होगा, काफ़ी दिलचस्प होगा कि भारतीय जनता पार्टी की अंदरूनी राजनीति खासतौर से मध्य प्रदेश में जो है वो क्या करवट ले रही है और किस रास्ते भारतीय जनता पार्टी की अंदरूनी राजनीति जा रही है। लेकिन मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर ही ये आवाज़ें अब तेज़ हो रही हैं, काफ़ी कुछ सुनने में आ रहा है जो सोशल मीडिया पर लोग शेयर कर रहे हैं उसके अनुसार भी, और मेरे मित्रों से जो मध्य प्रदेश में बातचीत होती है वो सब डॉक्टर मोहन यादव को स्वीकार कर नहीं पा रहे हैं शिवराज सिंह के मुकाबले। अब भारतीय जनता पार्टी इसका क्या रास्ता निकालती है वो भारतीय जनता पार्टी के ऊपर है, लेकिन जो कार्यकर्ताओं के मन की बात है और जनता के मन की बात है, जिसने भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया, खासतौर से उस जनता की बात, उसके मन में मुझे लगता है कि Shivraj Singh Chouhan जो है वो ज़्यादा हैं और मोदी के मन में पीएम क्या एमपी और एमपी के मन में मोदी जो है वो मोदी के मन में एमपी हो सकता है, लेकिन एमपी की जिस जनता ने भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया है उसके मन में शिवराज हैं और शिवराज के मन में एमपी हैं। ये शिवराज सिंह की पिछली जो कार्यगुजारियाँ हैं उनसे एकदम साफ लक्षित हो रहा है। आंचल जी।
जी बिल्कुल। और ये अगर आप मोहन यादव का जो हमने बयान सुना है उसमें वो ये साफ कह रहे हैं कि मोदी जी ने कहा है कि मैं उधर काशी जो है वहाँ पर वो चला रहा हूँ, यहाँ आप उज्जैन चलाइए। मतलब महाकाल इधर जो है वो उज्जैन और उधर काशी विश्वनाथ की वो बात कर रहे हैं। यानी कि साफ संकेत उनके द्वारा दिया जा रहा है, जो भी वहां पर गुट खड़े हुए हैं, कि मोदी जी का हाथ मेरे सर पर है और मोदी जी ने आदेश दे दिया है कि यहाँ पर आप ही रहेंगे। तो इस तरह की बातें जो उनके द्वारा की जा रही हैं, कहीं ना कहीं सिंधिया पर अटैक और उधर Shivraj Singh Chouhan से भी खुद अपने आप को बेहतर साबित करने की कोशिश, बुलडोजर कार्रवाई और तमाम जो उनके द्वारा फैसले लिए जा रहे हैं, कहीं ना कहीं योगी आदित्यनाथ को कॉपी करना। और यहाँ पर भी वो ये कह रहे थे कि उधर वो अयोध्या में रिकॉर्ड बनाते हैं, हम इधर शिवरात्रि पर रिकॉर्ड तोड़ देते हैं, उनसे भी बड़ा जो है आयोजन हम करते हैं। तो कहीं ना कहीं ये खुद पार्टी के अंदर ही खुद को दूसरों से बेहतर साबित करने की कोशिश जो है नेताओं के बीच में चल पड़ी है। क्या ये अगर ऐसा ही रहा तो आने वाले दिनों में कितनी बड़ी मुश्किलें जो है वो bjp के अंदर खुद खड़ी हो जाएंगी? अमलेंदु जी।
देखिए, मुझे लगता है कि यहाँ मोहन, डॉक्टर मोहन यादव जो है वो खुद को मोदी जी का बहुत खास बताने की कोशिश कर रहे हैं और उस अति उत्साह में कुछ ज़्यादा ही आगे चले गए हैं जा कर के।
हाँ।
तो जिस तरीके से उन्होंने कहा कि साहब वो बनारस में और महाकाल के बीच में जो है वो होता रहता है, प्रतियोगिता चलती रहती है, मतलब शब्द उनके कुछ भी रहे हो, मतलब उनका आशय यही है कि वो प्रतियोगिता चलती रहती है, पहले वो रिकॉर्ड बनाते हैं फिर हम उस रिकॉर्ड को तोड़ देते हैं, इस तरह के।
हम्म।
तो ये कहते कहते डॉक्टर मोहन यादव को ये याद नहीं रहा कि वो एक तरह से कहा जाए कि वो कठपुतली मुख्यमंत्री हैं, यहाँ तक कि उनका अभी मंत्रिमंडल क्या होगा कैसे होगा इसका भी उनको पता नहीं होगा, ये भी दिल्ली से पर्ची निकलेगी। और अगर इतना ही ज़्यादा था तो दो उप मुख्यमंत्रियों को साथ में उनकी शपथ नहीं दिलाई जाती, जबकि संविधान के अंदर उप मुख्यमंत्री पद की शपथ की कोई व्यवस्था ही नहीं है। मुख्यमंत्री का अधिक, विशेषाधिकार है कि वो किसे उप मुख्यमंत्री बनाए और कि, किसे मतलब कैबिनेट का सदस्य होता है उप मुख्यमंत्री, उसको एक प्रभार दे दिया जाता है कि आप उप मुख्यमंत्री भी हैं, बस ये है।
जी। जी।
संविधान में कोई उप मुख्यमंत्री की अलग से कोई व्यवस्था नहीं है। तो अगर मोहन, डॉक्टर मोहन यादव इतने बड़े ही नेता थे तो उनके साथ में दो उप मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी नहीं बनाती, उस साथ में शपथ नहीं होती, इस पर हो सकता है। लेकिन मुझे लगता है कि डॉक्टर मोहन यादव, जाहिर सी बात है कि दबाव उन पर पड़ रहा होगा कि भाई जिस तरीके से चीज़ें सब सामने आ रही हैं और लोगों के बीच ही चर्चा शुरू हो गई कि वहाँ रुक गए और कुर्सी अब जाने वाली है, और हो सकता है कि इसमें Shivraj Singh Chouhan के समर्थकों का भी बड़ा योगदान हो कि वो इस को चलवा। देखिए, राजनीति में सब होता है, राजनीति में इस तरह की चीज़ें होती हैं और एक दूसरे के प्रति जो इस तरह की चीज़ें करवाई जाती हैं। और भारतीय जनता पार्टी में तो खासतौर से ये सब बहुत होता है, मतलब उनका जो इतिहास है हम लोग सब जानते हैं किस तरीके से एक दूसरे की सब सीडी जारी हो जाती हैं, तमाम तरीके की सीडी सब जारी हो जाती है।
हम्म।
वो बाद में मालूम पड़ता ही है कि उसके पीछे कोई ना कोई भारतीय जनता पार्टी का ही दूसरा गुट जो था वो उस सीडी को जारी करने के पीछे था। और ये गुजरात से लेकर के मध्य प्रदेश तक सब जगह ये हुआ है, महाराष्ट्र में भी हुआ है, सब जगह इस तरह की चीज़ें सब होती रही हैं। तो हो सकता है कि उसके पीछे Shivraj Singh Chouhan के लोग रहे हों, ना भी रहे हों, आम धारणा है वो भी सब लोगों के दिमाग में एकदम से आ जाती हैं, वो सब हुई हों। लेकिन डॉक्टर मोहन यादव जिस तरीके से रिएक्ट कर रहे हैं वो मुझे लगता है कि वो उस दबाव में आ गए हैं जो सोशल मीडिया पर दबाव चला है। तो अब डॉक्टर मोहन यादव को मुझे लगता है कि नए नए मुख्यमंत्री हैं, बहुत सी चीज़ें अभी उन्हें सीखनी होंगी, चूँकि उस तरीके का अनुभव उनका नहीं है। मंत्री रहे हैं वो Shivraj Singh Chouhan की सरकार में, लेकिन मुख्यमंत्री के तौर पर उनका अनुभव चूँकि नहीं है और एक प्रदेश किस तरीके से चलाया जाना है और वो भी इतना क्रूशियल प्रदेश बन गया है भारतीय जनता पार्टी के लिए, उसको कैसे चलाया जाना है, मुझे लगता है केंद्रीय नेतृत्व को उनको कुछ सलाह देनी चाहिए।
जी।
उनका थोड़ा प्रशिक्षण जो है दिल्ली बुला करके, जो आपने Shivraj Singh Chouhan को बुलाया है, आप डॉक्टर मोहन यादव को भी दिल्ली बुला करके थोड़ा सा प्रशिक्षण दीजिए कि किस तरीके से।
हम्म।
देखिए, Shivraj Singh Chouhan कुछ भी प्रहार कर रहे हैं या कर रहे हैं, लेकिन Shivraj Singh Chouhan गरिमा कहीं नहीं खो रहे हैं प्रहार करते हुए भी।
हम्म।
सीधी सीधी बातें कुछ नहीं कर रहे हैं, मतलब इशारे तो दे रहे हैं, निशाना तो साध रहे हैं सब कुछ, लेकिन सीधी सीधी अटैक जो है सीधा सीधा वो शिवराज सिंह चौहान ना मोदी शाह पे कर रहे हैं, ना डॉक्टर मोहन यादव पे कर रहे हैं, ना किसी और के ऊपर कर रहे हैं। अपनी बात भी कह रहे हैं, संकेत भी सारे दे रहे हैं।
हम्म।
यही अंतर डॉक्टर मोहन यादव और शिवराज सिंह चौहान को अलग खड़ा करता है कि एक जो कुशल राजनीतिज्ञ है वो किस तरीके से अपनी बातों को रखता है और सारी बातें कह भी देता है और जब कुछ सवाल आए तो उससे बच भी जाता है। डॉक्टर मोहन यादव को ये कला मुझे लगता है कि डॉक्टर शिवराज सिंह चौहान से सीखनी चाहिए और सीखनी पड़ेगी उन, अगर लंबे समय तक टिके रहना है और भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व अगर उनको बनाए रखना चाहता है लंबे समय तक, ये भी है, मतलब उन्हें टिके रहना है, भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व चाहता भी है वो लंबे समय टिके रहना, तो ये कला तो शिवराज सिंह चौहान से डॉक्टर मोहन यादव को सीखनी ही पड़ेगी।
जी।
हालांकि उन्होंने पैर छुए थे शिवराज सिंह चौहान की जब उनकी घोषणा की गई थी, तो सिर्फ पैर छूने से काम नहीं चलेगा, पैर छूने के लिए के लिए जो आपने काम किया है तो उससे बहुत सी चीज़ें उनसे सीखनी भी पड़ेंगी।
जी।
बाकी अब भारतीय जनता पार्टी की अंदरूनी राजनीति है, शाम तक बहुत सी चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। यहाँ चलिए
जी जी। मंत्रिमंडल को लेकर भी क्या अमलेंदु जी ये मुलाकात हो सकती है जेपी नड्डा से शिवराज सिंह चौहान को? क्या आपके समर्थकों को हम जगह दे देंगे और आप जो भी कर रहे हैं, जिस तरीके की आपकी आवाज़ें जो हैं वो सोशल मीडिया पर उठ रही हैं, आपके समर्थकों की आवाज़ें उठ रही हैं, वो दबा दी जाए, क्या ये ऑफर जेपी नड्डा के द्वारा दिया जा सकता है आपके समर्थकों को?
देखिए, बिल्कुल कुछ ना कुछ तो ऑफर दिया जाएगा। और शिवराज सिंह चौहान को दिल्ली बुलाने का मतलब ये है कि केंद्रीय नेतृत्व जो है वो घुटनों पे आ गया है शिवराज सिंह के सामने, ये तो एकदम स्पष्ट बात है।
जी बिल्कुल।
अब वो चाहे उन्हें कुछ घुट्टी पिलाई जाए शिवराज सिंह चौहान को, चाहे धमकाया जाए, चाहे कुछ लालच दिया जाए, मतलब साम दाम दंड भेद जो भी रणनीति काम आएगी वो सब करेगा केंद्रीय नेतृत्व।
जी।
लेकिन एक बात इसमें कुल मिला के स्पष्ट है कि केंद्रीय नेतृत्व अब शिवराज सिंह चौहान के सामने नतमस्तक हो चुका है। और जो छप्पन इंच का सीना है वो एक अकेले जो सब पे भारी हैं, वो एक अकेले अब सब पे भारी कम से कम शिवराज सिंह चौहान के सामने फिलहाल तो नजर नहीं आ रहे हैं।
जी।
आज शाम के बाद नजर आने लगे वो अलग का मसला है। मुझे लगता है कि ये भी जो है उस छप्पन इंच के सीने की रक्षा और एक अकेला सब पे भारी जो जुमले फेंके गए उन जुमलों की रक्षा करने के लिए भी जो शिवराज सिंह चौहान को बुलाया जा रहा है कि भाई अगर शिवराज सिंह चौहान इस तरीके से चुनौती देते रहेंगे तो इन जुमलों का क्या होगा, फिर जाएंगे जनता के बीच किस तरीके से, क्योंकि जनता के बीच तो यही जुमले जाने हैं, एक अकेला सब पे भारी छप्पन इंच का सीना। तो ये सारे जुमले जो है ये बेकार ना हो जाएं, शिवराज सिंह चौहान इन जुमलों में पलीता ना लगा दें, तो इसके लिए भी शिवराज सिंह चौहान को बुलाया जा रहा है। समझाइश की जाएगी, ये भी बताया जाएगा आपके मंत्रिमंडल आपके अनुसार चलेगा, मोहन सिंह डॉक्टर मोहन यादव आपके कहे अनुसार काम करेंगे।
हम्म।
और इस आप समझिए कि पार्टी को जो है उत्तर प्रदेश बिहार में विस्तार करना है, वहाँ सबसे बड़ा संकट है, खासतौर से बिहार में भारतीय जनता पार्टी के सामने बहुत बड़ा संकट आ गया है, उससे निपटना है। तो शिवराज सिंह चौहान को ये सब वास्ते दिए जा सकते हैं, लेकिन शिवराज सिंह चौहान इनसे मानेंगे कि नहीं मानेंगे वो शिवराज सिंह चौहान का अपना मसला है, वो उसमें ना हम कुछ कह सकते हैं ना कोई दूसरा कुछ कह सकता है। ये उनके अगर शिवराज सिंह चौहान एक लंबी पारी खेलने के लिए और लंबा संघर्ष करने के लिए तैयार हो चुके हैं, जिस तरीके के उन्होंने वीडियो शेयर किया उससे संकेत मिल रहा है, तो शिवराज सिंह चौहान जो है वो फिर अपने मन की शर्तें कुछ ना कुछ ज़रूर रखेंगे और उनको मनवाएंगे।
हम्म। जी।
और अगर नहीं होता है और दबाव में आ जाते हैं तो फिर जो है वो शाम के बाद खबरें जो आएंगी वो किसी और तरीके की होंगी।
जी।
तो अब देखना यह है कि खबरें किस तरीके की आती हैं, उसी से मालूम पड़ेगा कि शिवराज सिंह चौहान डर गए हैं या Shivraj Singh Chouhan मान गए हैं या Shivraj Singh Chouhan ने केंद्रीय नेतृत्व को झुका लिया है।
जी।
शाम को जो खबरें आएंगी उनसे ही ये तय होगा। आंचल जी,
जी जी अमलेंदु जी, बिल्कुल सही आपने कहा कि अभी तो फिलहाल जो स्थिति बनी हुई है, मोदी शाह घबराए हुए हैं। Shivraj Singh Chouhan की वीडियो, Shivraj Singh Chouhan के समर्थकों के नारे सुनकर दिल्ली हाईकमान जो है वो कहीं ना कहीं परेशानी में पड़ा हुआ है और इसीलिए मुलाकात हो रही है। ऑफर कई सारे दिए जा सकते हैं, मंत्रिमंडल को लेकर चर्चा हो सकती है, कई बड़ी जिम्मेदारियों को लेकर चर्चा हो सकती है। क्या कुछ केंद्रीय मंत्री को लेकर भी ये कहा जा सकता है कि आने वाले दिनों में आपको केंद्रीय मंत्री बना देंगे। तो ये तमाम जो है वो चीजें हो सकती हैं। शाम को जो खबरें आएंगी उसमें स्थिति साफ हो जाएगी आखिर हुआ क्या है। तो बहुत बहुत धन्यवाद अमलेंदु जी आपका, इस चर्चा में आप जुड़े और पूरी महाराष्ट्र की जो स्थिति परिस्थिति बन रही है, माफ कीजिएगा मध्य प्रदेश की जो स्थिति परिस्थिति बन रही है वो आपने बताई और किस तरीके से देख रहे हैं कि मोदी शाह जो हैं वो कहीं ना कहीं Shivraj Singh Chouhan के बयानों से, Shivraj Singh Chouhan के जो ट्वीट्स हैं, उनके जो वीडियो हैं, उनके समर्थकों के जो ट्वीट्स हैं उससे घबराए हुए हैं और जेपी नड्डा से ये मुलाकात कराई गई है और जेपी नड्डा जो है एक दूत बनकर मोदी शाह के मुलाकात कर रहे हैं Shivraj Singh Chouhan से।
मध्य प्रदेश की।
आने वाले दिनों में पता चलेगा कि क्या कुछ मध्य प्रदेश में होने वाला है और शाम को ये पता चल जाएगा कि इस बैठक में क्या कुछ हुआ है, मंत्रिमंडल को लेकर या मामला कुछ और बड़ा है। और इसी के साथ जो कुछ भी स्थिति बनी है हम लगातार आपको अपडेट करते रहेंगे, तो देखते रहिए DB Live और मैं लेती हूं आंचल विदा।